हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आज आलू का chips लेकर आई हूँ। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं। यहाँ मैंने दो आलू लिया है, इसको इस तरह से छील लेंगे। आलू को हम धूप में नहीं सुखाएंगे, बस तुरंत छील के तुरंत काट के तुरंत बनाएंगे। इस तरह से मैंने छील लिया है आलू को। अब इसका इस तरह से पतला पतला पीस काट लें। आप chips कटर से इसको काटिए, अच्छे से कटता है ये। इस तरह से काट के इसको पोंछ के पंखे के नीचे रख के अच्छे से सुखा लेंगे। इस तरह से अच्छे से पोंछ के इसको सुखा लें। बहुत जल्दी बन जाने वाली chips है। घर में जब मन करे तुरंत बनाकर तुरंत खाइए। और मसाले में बस यहाँ पर थोड़ा सा मैंने पिंक सॉल्ट लिया है, ये लाल मिर्च पाउडर है और ये चाट मसाला है। तो पहले chips बनाते हैं, फिर मसाले के यूज करेंगे। यहाँ मैंने तेल रखा है तलने के लिए, आप रिफाइंड भी यूज कर सकते हैं सरसों की जगह। कढ़ाई गर्म हो गई हमारी, अब उसमें तेल डालेंगे। एक आलू का टुकड़ा डाल के देखें, ऐसे ऊपर आ जाए तो इसका मतलब तेल गर्म हो गया है। chips को तलते टाइम में गैस को हाई रखें, ना ज़्यादा कम रखें ना बिल्कुल हाई रखें। हाई से थोड़ा मीडियम पे रखें, ज़्यादा कम रखेंगे,
ज़्यादा कम कर देंगे तो chips हार्ड हो जाएगा,
कड़क हो जाएगी, कुरकुरे नहीं बनेगी, सॉफ्ट सॉफ्ट नहीं बनेगी। और अभी मैं जो बना रही हूँ इसे सॉफ्ट वाली कुरकुरे वाली बनेगी। तो इस तरह से एक एक आलू मैंने उसमें डाला तेल में और इसको इस तरह से बिल्कुल तेल में उलट पलट के सुनहरा होने तक तलेंगे इसको। आंच को हाई मीडियम पे रखें, ज़्यादा लो नहीं रखना है। और इस तरह से उलट पलट कर इसको कुरकुरे होने तक सेक लें। यहाँ पर देखिए एक बैच मेरा हो गया है, दूसरा भी मैं बना के दिखाती हूँ। इस तरह से एक एक करके आलू डालें, एक एक साथ हाथ में उठाकर आलू नहीं डालें, एक एक करके डालें ऐसे। फिर इसको उलटते पलटते हुए इस तरह से कुरकुरे होने तक भून लें। बस chips तैयार है। अच्छी बनती है, घर में आप खा सकते हैं इसको, बाज़ार जाने का ज़रूरत नहीं है। और इसमें कुछ भी बाहर का कुछ भी केमिकल कुछ भी इस्तेमाल नहीं किया है मैंने। बस आलू काट के इस तरह से तल लें सुखा के। यहाँ पे हमारी कुरकुरे वाले Aloo chips तैयार है। तब इस पर मसाला छिड़कते हैं। तो ये मैंने मिर्ची पाउडर डाला, ये नमक डाला, सॉल्ट आप कोई भी सॉल्ट यूज कर सकते हैं, और ये चाट मसाला डाला। इसको ऐसे ऊपर से छिड़क दें।
बिल्कुल बनके तैयार है, खाइए और हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करिए।